हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope कि बेहतर होगे और बेहतर तरीके से अपनी नीट और आईआईटी जेई की प्रिपरेशन कर रहे होगे। खास करके मार्च और अप्रैल एक ऐसा मही, एक ऐसे टाइम होते हैं जिस टाइम पीरियड में बेसिकली आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करते हैं और अपने टाइम का मैक्सिमम यूटिलाइज करते हैं। सारे बच्चे यही चाहते हैं कि इस टाइम का मैक्सिमम यूटिलाइज करके आ, हम इंडिया के बेहतरीन से बेहतरीन कॉलेज में एडमिशन ले सकें। और बेसिकली जो है कुछ बच्चे को डाउट होता है प्रीवियस ईयर करने में कि प्रीवियस ईयर कितने साल का करना चाहिए। तो इस वीडियो में मैं इसी सवाल का जवाब दूंगा कि प्रीवियस ईयर हमें कितने साल का करना चाहिए। तो देखो, एक दो कमेंट उठा मैं यहाँ सेलेक्ट किया हूँ। एक बच्चा है यहाँ पे अतुल, ये हमारा परमानेंट व्यूअर्स है और ये बच्चा अभी इलेवन घंटे पहले कमेंट किया है, इसको भी यही क्वेश्चन डाउट है कि सर प्रीवियस ईयर कितने साल का करना चाहिए। ये हिमांशु नाम का बच्चा है, ये है प्रीवियस ईयर चैप्टर कितने साल का करना चाहिए सर। तो इस तरह से बहुत सारे बच्चे कमेंट करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं नीट की बात करूं, मैं एग्जाम्पल के साथ आपको समझाऊंगा इस वीडियो में। तो नीट की अगर बात करोगे तो लास्ट ट्वेंटी से ट्वेंटी टू ईयर्स की अगर प्रीवियस ईयर कर लेते हो नीट के PYQ, तो अगर आप पढ़ाई बेहतर तरीके से किए हो, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर है, थ्योरेटिकल स्ट्रांग है, कॉन्सेप्चुअली स्ट्रांग हो और प्रीवियस ईयर ऐसे कर रहे हो कि जैसे तुम्हारा नीट का फाइनल एग्ज़ाम है और उसको टाइम मैनेजमेंट, मतलब एक घंटा मैनेज किए हो, एक घंटे में इतने क्वेश्चन करने हैं तो एक घंटे में इतने क्वेश्चन करने हैं। जैसे पचास क्वेश्चन आएगा तो नीट में तो पैंतालीस क्वेश्चन करने हैं। तो कोशिश करो कि एक घंटे में जो है तीस या पच्चीस का एवरेज, या मान लो अगर आ, जो बेसिकली अगर तुम करोगे प्रीवियस ईयर तो चालीस का अगर एवरेज आए तो ज़्यादा अच्छा है, ठीक है ना। तो बेसिकली अगर बहुत सारे क्वेश्चन तुमसे नहीं होंगे, ठीक है ना, पहली बार में क्वेश्चन नहीं होगा, तो पहली बार में अगर जो क्वेश्चन नहीं होगा तो उस क्वेश्चन को एक ऐसे सर्कल कर दो, और जो क्वेश्चन तुमसे नहीं हुआ वही वही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो तुम्हें कुछ सिखा के जाएगा, वही वो टर्निंग पॉइंट है जो तुम्हें कुछ नॉलेज देगा। क्यों? क्योंकि बाकी सारे तो हो गए ना, तो बाकी सारे हो गए तो बाकी आ, आ, सारे मतलब तुम्हारे लेवल उन क्वेश्चनों से ऊपर है, और जो नहीं हुआ वही तो क्वेश्चन हमें चाहिए यार। तो उस क्वेश्चन को तुम कई बार करो, तो कई बार करोगे, मेनी टाइम्स उसको करोगे तो वो कॉन्सेप्ट और वो फार्मूले तुम्हारे दिमाग में जाके बैठ जाएंगे और तुम बेहतर तरीके से उस क्वेश्चन से कुछ ना कुछ सीख जाओगे। जेईई मेन की बात करोगे तो जेईई मेन में इतने ज़्यादा ही क्वेश्चन ही आ रहे हैं कि लास्ट फाइव ईयर अगर क्वेश्चन कर लेते हो तो उसी में से नब्बे परसेंट अस्सी परसेंट आराम से क्वेश्चन वही लगभग लगभग आते हैं उसी के वेराइटी में, तो वो तुम्हें एक कॉन्फिडेंस बिल्डअप हो जाएगा। क्योंकि देखो नया क्वेश्चन जो बनाना ना वो थोड़ा सा डिफिकल्ट काम है, ठीक है। तो नया क्वेश्चन बनाना जनरली जेईई मेन और नीट के देखोगे तो नए क्वेश्चन जनरली नहीं आते, एडवांस की बात अलग है यार, ठीक है। तो वो जो है नीट और जेईई मेंस के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लेते हो और थोड़ा बहुत पढ़ाई किए हो तो अच्छे परसेंटाइल और अच्छे नंबर जो है स्कोर कर सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर नीट की लास्ट ईयर 23 की मैं बात करूँ तो 23 में देखो ये जो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन आया था रे ऑप्टिक्स के, अभी रे ऑप्टिक्स में अपलोड किया हूँ जिसमें 86 क्वेश्चन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो अगर 86 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है तो लास्ट 23 में 23 में इससे रे ऑप्टिक्स के तीन क्वेश्चन आया था। तो अगर कोई बच्चा 86 क्वेश्चन कर लेता है या 90 क्वेश्चन कर लेता है प्रीवियस ईयर, तो क्या वो दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन एग्जाम में नहीं कर पाएगा? इस बात की बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है, बहुत ज़्यादा चांस है कि वो दो से तीन क्वेश्चन बड़े आराम से कर लेगा। तो अगर तुम देखोगे यहाँ पे ये एक लेंस है और लेंस के आसपास सेम रिफ्रैक्टिव इंडेक्स के लिक्विड रखा है, तो ऐसा तो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन प्रीवियस ईयर देखोगे तो ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, ठीक है, कम से कम चार से पाँच बार एक क्वेश्चन आया हुआ है, ठीक है, पुराना क्वेश्चन है, ओल्ड क्वेश्चन है, ठीक है ना, ये भी। और दूसरा क्वेश्चन जो 2023 में आया था ये कि बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है कि अगर एक कॉम्बिनेशन ऑफ लेंस है और लाइट रे सीधी पास हो जाती है, ठीक है, तो फोकल लेंथ निकालो। भैया सीधी पास हो जाएगी तो ये मैथमेटिकली भी कर सकते हो, कंसेप्चुअली भी कर सकते हो, और ये क्वेश्चन कोई पुराना क्वेश्चन नहीं है, ये ऐसा प्रीवियस ईयर में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, फोकल लेंथ निकालना। ये देखो क्रिटिकल एंगल निकालने को क्वेश्चन आया, तो क्या क्रिटिकल एंगल निकालना नहीं आता? क्रिटिकल एंगल निकालना लास्ट टेन ईयर के करोगे उसी में आ जाएगा। तो नीट वाले बेसिकली अभी फोकस करो और जेईई मेन वाले बेसिकली फोकस करो प्रीवियस ईयर में। और अगर कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो आ, आ, उसको डाउट में जाओ, डाउट थियरी सॉल्व करो, थियरी देखो एक बार, फिर आओ प्रीवियस ईयर पे। और आ, मेरे चैनल के साथ बने रहो। I hope कि आप बेहतर कमेंट करोगे, अगर कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है तो मुझसे डिस्कस करोगे। Thank you, bye bye, take care.